1100 कलशों से हुई भव्य कलश यात्रा एवं शिव पुराण कथा प्रारंभ। कोलारस तहसील के समीप स्थित ग्राम भाटी में भव्य 1100 कलशों के साथ में कलश यात्रा संपन्न हुई एवं कथा कलश यात्रा के बाद में शिव महापुराण कथा का शुभारंभ प्रारंभ हो गया। आपको ज्ञात होगा कि 17 जुलाई से 25 जुलाई तक ग्राम भाटी में भाटी सरकार के आशीर्वाद से 11 लाख पार्थिव शिवलिंगों का निर्माण आयोजन किया जा रहा है, जिसमें कि आसपास के ग्रामों से हजारों भक्त आकर के धर्म लाभ प्राप्त करेंगे। कलश यात्रा में हजारों की संख्या में भक्तों ने भाग लिया एवं कलश यात्रा लुकवासा से सात किलोमीटर दूर से चलकर के ग्राम भाटी पहुंची। इसके उपरांत में शिव महापुराण कथा का वाचन प्रारंभ हुआ, जिसमें कि ब्रजभूषण महाराज ने सुंदर कथा का वाचन करते हुए बताया कि शिव महापुराण में एक करोड़ श्लोक थे, जिससे कि समस्त वेद एवं पुराणों की रचना हुई है। शिव महापुराण साक्षात स्वयं भगवान शंकर जी ने गाया है एवं साक्षात भगवान शंकर जी के द्वारा ही शिव महापुराण को गाया गया है। आचार्य ने कथा के प्रथम दिवस पर सुंदर महात्म्य की कथा का वर्णन किया और कहा कि मनुष्य कितना ही पापी क्यों ना हो, अगर वह शिव महापुराण सुन लेता है तो अंत समय में अवश्य ही मुक्ति को पाता है। समस्त भक्तजनों ने आकर के पार्थिव शिवलिंग का निर्माण किया।